जय माता दी दोस्तों, माता रानी आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें और आप जीवन में खूब सारी तरक्की करें। इसी के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों आज के वीडियो में मैं एक छोटा सा उपाय जो है वो आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ। आप सबको पता है कि Basant panchami जो है वो आने वाला है। आने वाली चौदह फरवरी को Vasant panchami जो है वो मनाई जाएगी और Vasant panchami के दिन अगर आपके बच्चों का मन पढ़ाई से भटक रहा है, उनका मन जो है वो पढ़ाई में नहीं लगता है, आप बोल बोल कर परेशान हो चुके हैं, पूरा दिन फ़ोन देखते हैं और आपकी एक भी बात जो है वो नहीं मानते हैं, तो यकीनन आपको इस उपाय को ज़रूर करना चाहिए। यहाँ तक कि इस उपाय को जो भी बड़े छात्र छात्राएँ हैं, जो किसी भी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और उनको कहीं से भी ज़रा सा मन जो है वो भटक रहा है, उनको लग रहा है कि अब बहुत मुश्किल हो रहा है, जो पढ़ाई है उसमें अगर एक चित होके मन जो है वो नहीं लग पा रहा है, तो आप इस उपाय को अपने बच्चों के लिए, जो भी माताएं हैं वो अपने बच्चों के लिए इस उपाय को ज़रूर करवाएं, ताकि उनकी जो समस्याएं हैं या उनका जो पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, बहुत ज़्यादा विचलित हो रहे हैं और मन जो है वो भटक जा रहा है, तो इस उपाय को ज़रूर करवाना चाहिए अपने बच्चों से। यकीन मानिए पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ अगर आप इस उपाय को करवाते हैं तो आपके बच्चों का मन जो है वो पढ़ाई में बिल्कुल भी नहीं भटकेगा। बच्चे स्वयं जो पुस्तकें हैं वो लेकर बैठेंगे, पढ़ाई करेंगे और जो भी अपने करियर की तैयारी कर रहे हैं या या जिस चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं वो कार्य जो है वो उनका पूर्ण होगा, वो उनकी पढ़ाई जो है वो पूर्ण होगी। उपाय एक छोटा सा उपाय है। Basant panchami को चौदह तारीख को आपको ये उपाय करना है। सरसों के फूल लेना है, इकतीस सरसों के फूल, थर्टी वन फूल जो है वो आपको सरसों के लेने हैं और ये फूल आपको अपने बच्चों के हाथों से Vasant panchami वाले दिन जो शिवलिंग है उसमें आपको चढ़वा देना है, वहीं पे प्रणाम करना है और बोलना है कि भगवान पढ़ने से मन जो है वो भटक रहा है, आप सद्बुद्धि दें, पढ़ने में मन जो है वो ज़रूर लगाएं। अगर आप एक छोटा सा उपाय करते हैं तो यकीन मानिए आपके बच्चों का जो मन इधर उधर भटक रहा था, वो नहीं पढ़ पा रहे थे किसी भी वजह से, तो उनका पढ़ने में मन जो है वो लग जाएगा, वो विचलित जो है वो पढ़ाई से बिल्कुल भी नहीं होंगे। तो ज़रूर कीजिए इस उपाय को और अपने समस्त समस्याओं को समाप्त कर लीजिए। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सबको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं इस चैनल को सब्सक्राइब करके। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।